सावन सोमवार की कथा के अनुसार अमरपूर नगर में एक धनी व्यापारी रहता था। दूर दूर तक उसका व्यापार फैला हुआ था। नगर में उस व्यापारी का सभी लोग मानसम्मान करते थे। इतना सब कुछ होने पर भी वह व्यापारी अंतरमन से बहुत दुखी क्योंकि उस व्यापारी का कोई पुत्र नहीं था। दिन रात उसे एक ही चिंता सताती रहती थी। उसकी मृत्यू के बाद उसके इतने बड़े व्यापार और धनसंपत्ती को कौन संभालेगा डौट पुत्र पाने की इच्छा से वह व्यापारी प्रती सुमवार भगवान शिव की व्रत पूजा किया करता था। सायमकाल को व्यापारी शिव मंदिर में जाकर भगवान शिव के सामनेगी का दीपक जलाया करता था। उस व्यापारी की भक्ती देखकर एक दिन पार्वती ने भगवान शिव से कहा के प्राणनात यह व्यापारी आपका सच्चा भ भगवान शिव ने मुस्कराते हुए कहा है पार्वती। इस संसार में सबको उसके कर्म के अनुसार फल की प्राप्ती होती है। प्रती सोमवार आपका विधिवत वरत रखता है और पूजार चना के बाद आपको भोग लगाकर एक समय भोजन ग्रहन करता है। पूजार ने स्वपन में उस व्यापारी को दर्शन देकर उसे पुत्र प्राप्ती का वर्दान दिया और उसके पुत्र के 16 वर्ष तक जीवत रहने की बात भी बताई। भगवान के वर्दान से व्यापारी को खुशी तो हुई लेकिन पुत्र की अलपायू की चिंता ने उस खुशी को नश्ट कर दिया। व्यापारी पहले की तरह सुमवार का विधिवत वरत करता रहा। कुछ महीने पश्चात उसके घर अती सुन्दर पुत्र उत्पन हुआ। पुत्र जन्म से व्यापारी के घर में खुशियां भर गई। बहुत धूमधाम से पुत्र जन्म का समारोह मनाया गया। व्यापारी को पुत्र जन्म की अधिक खुशी नहीं हुई क्योंकि उसे पुत्र की अल्प आयू के रहस्य का पता था यह रहस्य घर में किसी को नहीं मालूम था विद्वान ब्राह्मनों ने उस पुत्र का नाम अमर रखा जब अमर बारा वर्ष का हुआ तो शिक्षा के लिए उसे वारांसी भेजने का निश्चय हुआ व्यापारी ने अमर के मामा दीपचंद को बुलाया और कहा कि अमर को शिक्षा प्राप्त करने के लिए वारांसी छोड़ाओ अमर अपने मामा के साथ शिक्षा प्राप्त करने के लिए चल दिया रास्ते में जहां भी अमर और दीपचंद रात्री विश्राम के लिए ठहरते वहीं यग्य करते और ब्राहमनों को भोजन कराते थे लंबी यात्रा के बाद अमर और दीपचंद एक नगर में पहुँचे उस नगर के राजा की कन्या के विवाह की खुशी में पूरे नगर को सजाया गया था निश्चित समय पर बारात आ गई लेकिन वर का पिता अपने बेटे के एक आख से काने होने के कारण बहुत चिंतित था उसे इस बात का भाय सता रहा था कि राजा को इस बात का पता चलने पर कहीं वह विवाह से इनकार न कर दे इस से उसकी बदनामी होगी वर के पिता ने अमर को देखा तो उसके मस्तिष्क में एक विचार आया उसने सोचा क्यों न इस लड़के को दूढ़ा बनाकर राजकुमारी से विवाह करा दूँ विवाह के बाद इसको धन देकर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगर में ले जाऊंगा वर के पिता ने इसी संबंध में अमर और दीपचंद से बात की दीपचंद ने धन मिलने के लालच में वर के पिता की बात स्विकार कर ली अमर को दूलहे के वस्त्र पहना कर राजकुमारी चंद्रिका से विवाह करा दिया गया राजा ने बहुत सा धन देकर राजकुमारी को विदा किया अमर जब लोट रहा था तो सच नहीं छिपा सका और उसने राजकुमारी की ओढ़नी पर लिख दिया राजकुमारी चंदरिका तुम्हारा विवाह तो मेरे साथ हुआ था मैं तो वारांसी में शिक्षा प्राप्त करने जा रहा हूँ अब तुम्हें जिस नव्यवक की पत्नी बनना पड़ेगा वह काना है जब राजकुमारी ने अपनी ओढ़नी पर लिखा हुआ पढ़ा तो उसने काने लड़के के साथ जाने से इनकार कर दिया राजा ने सब बाते जानकर राजकुमारी को महल में रख लिया उधर अमर अपने मामा दीपचंद के साथ वारांसी पहुँच गया अमर ने गुरुकुल में पढ़ना शुरू कर दिया जब अमर की आयुसोलह वर्ष पूरी हुई तो उसने एक यग्य किया यग्य की समाप्ती पर ब्राहमनों को भोजन कराया और खूब अन्न वस्त्रदान किये रात को अमर अपने शयनकक्ष में सो गया शिव के वर्दान के अनुसार शयनावस्था में ही अमर के प्राणपखेरू उडगए सोर्योदय पर मामा अमर को मृत देखकर रोने पीटने लगा आसपास के लोग भी एकत रहोकर दुहक प्रकट करने लगे मामा के रोने विलाप करने के स्वर समीप से गुजरते हुए भगवान शिव और माता पार्वती ने भी सुने पार्वती जी ने भगवान से कहा प्राननात मुझसे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे आप इस व्यक्ति के कष्ट अवश्य दूर करें भगवान शिव ने पार्वती जी के साथ अद्रिश्य रूप में समीप जाकर अमर को देखा तो पार्वती जी से बोले पार्वती यह तो उसी व्यापारी का पुत्र है मैंने इसे 16 वर्ष की आयू का वर्दान दिया था इसकी आयू तो पूरी हो गई पार्वती जी ने फिर भगवान शिव से निवेदन किया हे प्राननात आप इस लड़के को जीवित करें नहीं तो इसके माता पिता पुत्र की मृत्यू के कारण रोरो कर अपने प्रानों का त्याग कर देंगे इस लड़के का पिता तो आपका परमभक्त है वर्षों से सुमवार का वरत करते हुए आपको भोग लगा रहा है पार्वती के आग्रह करने पर भगवान शिव ने उस लड़के को जीवित होने का वर्दान दिया और कुछ ही पल में वह जीवित होकर उठ बैठा शिक्षा समाप्त करके अमर मामा के साथ अपने नगर की ओर चल दिया दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुँचे जहां अमर का विवाह हुआ था उस नगर में भी अमर ने यग्य का आयोजन किया समीट से गुजरते हुए नगर के राजा ने यग्य का आयोजन देखा राजा ने अमर को तुरंत पहचान लिया यग्य समाप्थ होने पर राजा अमर और उसके मामा को महल में ले गया और कुछ दिन उन्हें महल में रखकर बहुत साधन वस्त्र देकर राजकुमारी के साथ विदा किया रास्ते में सुरक्षा के लिए राजा ने बहुत से सैनिकों को भी साथ भेजा दीपचंद ने नगर में पहुचते ही एक दूद को घर भेज कर अपने आगमन की सूचना भेजी अपने बेटे अमर के जीवित वापस लोटने की सूचना से व्यापारी बहुत प्रसन्न हुआ व्यापारी ने अपनी पत्नी के साथ स्वय को एक कमरे में बंद कर रखा था भूखे प्यासे रहकर व्यापारी और उसकी पत्नी बेटे की प्रतीक्षा कर रहे थे उन्होंने प्रतिग्या कर रखी थी कि यदि उन्हें अपने बेटे की मृत्यू का समाचार मिला तो दोनों अपने प्राण त्याग देंगे व्यापारी अपनी पतनी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुँचा अपने बेटे के विवाह का समाचार सुनकर पुत्रवधु राजकुमारी चंद्रिका को देखकर उसकी खुशी का ठिकाना न रहा उसी रात भगवान शिव ने व्यापारी के स्वपन में आकर कहा है श्रेष्ठी मैंने तेरे सुमवार के वरत करने और वरत कथा सुनने से प्रसन्न होकर तेरे पुत्र को लंबी आयू प्रदान की है व्यापारी बहुत प्रसन्न हुआ सुमवार का वरत करने से व्यापारी के घर में खुशियां लोट आई शास्त्रों में लिखा है कि जो स्त्रीपुरुष सुमवार का विधिवत वरत करते और वरत कथा सुनते हैं उनकी सभी इच्छाएं पूरी होती है अगर आपकी कोई मननत पूरी न हो रही हो या फिर तमाम प्रयासों के बावजूद आपको करियर में सफलता न मिल रही हो या व्यक्तिगत जीवन में परेशानी चल रही हो मसलन कोई भी दिक्कत हो तो परेशान होने के बजाए अबकी सावन सोमवार का वरत रखकर इस कथा का पाठ किया जाए तो जातकों की मनचाही मुराद पूरी हो जाती है